मैं उद्धव जी ठाकरे को रिप्रेजेंट करूंगा, उनको बताऊंगा सर आपके राज्य में ये हो रहा है गरीबों के साथ में।
एरंजाड गावाजवळ Yuvraj Malhotra यांच्या वैयक्तिक जागेत अतिक्रमण झाल्याची धक्कादायक घटना बदलापूरमध्ये घडली आहे. मागील तीस वर्षापासून Yuvraj Malhotra आपल्या जागेत शेतपीक घेत आहेत. आंब्यांच्या व काजूच्या बागांचं संवर्धन ते करत आहेत. काही दिवसांपूर्वी त्यांच्या वैयक्तिक मालकीच्या जागेत त्यांच्या शेजारी जमीन असणाऱ्या सागर मेहर यांनी अतिक्रमण केलं असल्याची माहिती मल्होत्रा यांनी दिली. पोलीस प्रशासनाकडूनही सहकार्य मिळत नसल्याने मल्होत्रा यांनी माध्यमांची मदत घेऊन न्यायाची अपेक्षा केली आहे. आपल्या जमिनीत झालेल्या अतिक्रमणाच्या विरोधात मल्होत्रा हे उच्च न्यायालयापासून ते सर्वोच्च न्यायालयापर्यंत लढण्याच्या तयारीत आहेत. जमिनीचे सर्व दस्तऐवज असतानाही मल्होत्रा यांना न्यायासाठी भटकावं लागत आहे.
आपल्या जवळील थोडा जरी हिस्सा जो आपल्या हक्काचा असतो, जे आपल्या स्वतःचा असतो, त्याच्यावर कोणी अतिक्रमण केलं किंवा कोणी त्याच्यावर जर स्वतःचा मालकी हक्क गाजवला तर नक्कीच आपल्याला दुःख होतं. अशीच एक व्यथा घेऊन आम्ही तुमच्यासमोर आलो आहे. नमस्कार, Badlapur Voice आवाज बदलापूरचा चॅनलमध्ये आपल्या सगळ्यांचं मनपूर्वक स्वागत. आपण एरंजाड या ठिकाणी आहोत. आपल्यासोबत Yuvraj Malhotra सर जोडलेत. त्यांच्यासोबत असाच एक किस्सा घडला आहे की त्यांची जमीन आहे, पण त्याच्यावरती काही ठराविक लोकांकडून अतिक्रमण करण्यात आले. नेमकं सगळं प्रकरण काय हे आपण थोडक्यात जाणून घ्या. सर नमस्कार.
नमस्कार सर.
सर, आम्ही तुम्ही आम्हाला बोलवलेत ना की तुमच्यासोबत काय झालं?
हाँ जी सर, मेरा नाम Yuvraj Malhotra है और ये जगह जहाँ हम बैठे हैं ये उल्हासखंड की शेतकी सोसाइटी की जगह है। ये एग्रीकल्चर खेती के लिए अलॉट की गई है। कलेक्टर लैंड है, कलेक्टर ने ये लैंड अलॉट किया है। छप्पन एकड़ का गट है हमारे पास में। इसमें से मैं एक अ, मेंबर हूँ सोसाइटी का और मेरे पास में डेढ़ एकड़ का प्लॉट है, साठ गुंठे, साठ गुंठे का प्लॉट है। और आप देख सकते हैं पीछे आसपास सब जगह पे कि यहाँ सिर्फ खेती हो रही है। काजू का बाग लगा हुआ है जहाँ पे आप अभी खड़े हैं। तो ये एग्रीकल्चर के लिए प्लॉट मुझे अलॉट हुआ है, अ, नवंबर 92 में। आज तीस साल हो गए हैं। तीस साल से अनइंटरप्टेड पोजीशन है मेरा। मेरी फेंसिंग है, बार्ब्ड वायर फेंसिंग, अ, काटेरी तार आपण ज्याला म्हणतो, आणि अँगल लावून ती फेन्सिंग केलेली आहे आणि त्याच्या आतमध्ये आम्ही हे शेती करतो. कल रात को मेरी फेंसिंग यहाँ से उखाड़ दी गई और फेंसिंग उखाड़ के अंदर आके ये जोता बांध के और यहाँ पे डबर और रेती का बांध काम किया गया।
मेरे पड़ोसी सागर सखाराम मेहर, ये मेरा एलिगेशन है उनके प्रति, उन्होंने कल ये किया है। मेरे बारह एंगल लोखंडी एंगल दो इंच के लोखंडी एंगल बारह लगे हुए थे, वो बारह एंगल गायब है। अंदर जो जितने भी झाड़ था, जो भी फेंसिंग में अपन पेड़ पौधे लगाते हैं, सब उखाड़ के ले गए। सर ये भारत देश है, सर ये भगवान बुद्ध की धरती है, ये हमें प्यार और अहिंसा सिखाती है। सर ये भगवान महावीर की धरती है, सर ये भगवान श्री राम की धरती है, ये भगवान श्री कृष्ण की धरती है। कभी रावण ने राज नहीं किया, कभी कंस ने राज नहीं किया, लास्ट में इनका खात्मा होता है। हम लोग यहाँ पे प्यार से रहने के लिए आए हैं, प्यार से रहने के लिए आए हैं। कोई जाति का कोई धर्म का आदमी है। मैं पचास साल से, मतलब मेरा डोमिसाइल महाराष्ट्र का है, fifty four years I have been born and brought up here. मेरे पिताजी रेलवे में I R S C officer थे, रिटायर हुए हैं। हमारे पास थोड़ी सी जगह थी, ये सोच के हम कसते थे कि दो पैसे की जीविका बन जाएगी, और ये हमारे साथ में हुआ है। बहुत दुखद घटना है सर, और मैं बहुत चिंतित हूँ और इसको मैं बहुत दूर तक लेके जाऊँगा।
म्हणजे आता तुम्ही म्हणतात दूरपर्यंत घेऊन झाला. आता सगळ्यात पहिली गोष्ट आपल्यावरती अन्याय झाला होता, आपण सगळ्यात पहिले जातो पोलीस स्टेशनला. साहजिक तुम्ही गेले असेल, त्याच्यानंतर तुम्हाला तिथून काय रिप्लाय मिळाला पोलीस स्टेशनमध्ये?
सर मैं पुलिस स्टेशन गया था, मैंने इकतीस दिसंबर दो हज़ार इकतीस को, मतलब आज से एक महीना आठ दिन पहले, कंप्लेंट दी राइटिंग में। इन्वेस्टिगेशन के नाम पे एक महीना और छः दिन हो गए थे, मेरे पास कोई रिप्लाई नहीं आया। तो फिर मैंने एसीपी साहब के पास गया कि सर इसमें आप जो है इंटरवीन कीजिए और मेरी मदद कीजिए। तो फिर संडे को, नॉर्मली संडे को हम काम नहीं करते हैं, तो पुलिस स्टेशन से फ़ोन आया और मुझे बुलाया गया और मुझे एक जवाब थमा दिया गया कि ये सिविल मैटर है, आप कोर्ट में जाइए या आप म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से इसको क्लियर कर दीजिए। अब पता नहीं क्या हुआ, छः तारीख को मेरे को इन्होंने जवाब दिया। छः तारीख को मैं दोबारा गया एसीपी साहब के पास में कि मेरी जो कंप्लेंट थी वो अतिक्रमण के बारे में थी, मेरी जो कंप्लेंट थी डांबे चोरी होने के बारे में थी, उसको एड्रेस नहीं किया। That is a criminal offence, section 377 of Indian Penal Code, it's a criminal offence, और उसको एड्रेस नहीं किया और मेरे को ऐसी जवाब देके आपने भेज दिया। तो मैं एसीपी साहब के पास में गया दोपहर को तीन बजे के आसपास, उनको मैं इंग्लिश में लेटर दे के आया, क्योंकि मैं मराठी नहीं लिख पाता हूँ, तो मैं इंग्लिश में उनको लेटर लिख के दे के आया कि आप इसमें इंटरवीन कीजिए। और मैं जब आ ही रहा था तो मेरे को फ़ोन आ गया फार्म से कि इन लोगों ने पूरी फेंसिंग तोड़ दी है, उखाड़ दिया और अपना जोता बांध दिया। ये कल की बात है।
म्हणजे कुठेतरी पोलीस प्रशासन पण आपल्याला तुम्हाला स सहकार्य करत नाही असा तुमचा आरोप आहे का?
एब्सोल्युटली यस सर, मेरे साथ में बिल्कुल बहुत नाइंसाफ़ी हुई है सर। मैं इतनी कंप्लेंट कर रहा हूँ उसके बावजूद ये आदमी को इतना ताकत मिल गई कि उसने ये जोता बांध दिया और मेरे अंदर आ गया। आप देखिए पाँच छः गुंठे, पता नहीं कितने गुंठे हमने मेजर नहीं किया, but that is my allegation again, वो अंदर आया हुआ है। मेरी पुरानी फेंसिंग की मैं आपको वीडियोस दिखाऊंगा। और मुझे ये डर था क्योंकि ये इस प्रवृत्ति के लोग हैं, मुझे ये डर था, इसलिए मैं हमेशा डॉक्यूमेंट्री एविडेंस तैयार करता रहता था और ये इन्होंने कल कर दिया।
हा जो तुम्ही लढा म्हणताय, तुम्ही आता या जे तुमच्याबरोबर अन्याय घडला त्या विरुद्ध आता लढणार आहात, हा लढा कशा स्वरूपात असेल? उद्या जर कोर्टात, हायकोर्टात जायची तयारी असेल तर तुम्ही जाणार का नाही? यांना कोर्टात खेचणार का सगळ्यांना?
सर, मैं इसको एग्जीक्यूटिव लेवल पे, मैं इसको जुडिशरी लेवल पे और मैं इसको पॉलिटिकल लेवल पे, मैं इसको हर लेवल पे आगे लेके जाऊंगा। सर, गरीबों के साथ अन्याय नहीं हो सकता हमारे देश में। लॉ एंड ऑर्डर है। मैं उद्धव जी ठाकरे को रिप्रेजेंट करूंगा, उनको बताऊंगा सर आपके राज्य में ये हो रहा है गरीबों के साथ में। सर मैं राज्यपाल को बताऊंगा सर आपके राज्य में ये हो रहा है। मैं सीपी को लिखूंगा, डीजीपी को लिखूंगा, मैं होम सेक्रेटरी को लिखूंगा, मैं होम मिनिस्टर के पास जाऊंगा, सर मैं सुप्रीम कोर्ट जाऊंगा। I will go to every possible person on this earth to get justice. मुझे न्याय चाहिए, जगह की बात नहीं है, पैसे की बात नहीं है, ये मेरे आत्मसम्मान की बात है सर, मेरे आत्मसम्मान की बात है। ऐसे आप किसी की ज़मीन में अंदर घुस के और अतिक्रमण नहीं कर सकते हो। This is India sir.
अ, ही जगे या जागेचे जे केअरटेकर जे सांभाळतात त्यांच्यावरती कोणत्या प्रकारची दादागिरी किंवा शिवीगाळ करण्यात आली का?
नहीं सर, बिल्कुल नहीं। इस बारे में मैं बिल्कुल स्पष्ट रहूँगा, किसी को कोई गाली गलौच नहीं किंवा दादागिरी वगैरह ऐसा कुछ कोई प्रकरण इनके द्वारा नहीं किया गया। इनके पिताजी करते थे, सखाराम पांडुरंग मेहर जो है, उनकी आदत थी गाली गलौच करने की, कॉलर पकड़ने की, मारामारी करने की, वो करते थे, उनकी प्रवृत्ति थी। आज वो नहीं है, स्वर्गवास हो गया, इसलिए मैं उनके बारे में अभी कुछ नहीं बोलूँगा। पर हाँ, पिछले एक साल में ऐसी कोई घटना नहीं हुई है।
ओके. आणि ही जी जागा सांभाळतात मागील तीस वर्षांपासून ते कमलाकर मेहर काका आपल्यासोबत आहेत. काका, तुमच्यासोबत कधी काही असं घडलं का जेणेकरून शिवीगाळ वगैरे दादागिरी असं?
नाही नाही, कधी शिवीगाळ नाही, काही नाही, दादागिरी नाही. आता सेठ इकडं राहत नाही, मीच राहतो. कधी लेटर वगैरे आला तर मलाच द्यायचे आणि मी घेऊन शेठला नंतर सांगायचं.
त्यांनी त्यांची बाजू मांडलेली आहे. ते म्हणतात की मला जेवढं शक्य होईल तेवढं मी प्रयत्न करेल आणि ही जी त्यांच्या जमिनीवरती जे अतिक्रमण झालं ते म्हणतायत त्याच्यावरती ते लढा देतील आणि त्यांची जी जमीन मिळवण्यासाठी होईल तेवढे शक्य प्रयत्न ते करणार आहेत.